Hello and welcome UrTechBuff की इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरा काफ़ी टाइम पहले एक वीडियो आया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप अपने redmi mobile के अंदर किसी भी ऐप को कैसे हाइड करके रख सकते हैं। तो उस वीडियो पे बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा था कि सर हम ऐप तो हाइड कर देते हैं, पर क्या वो जो हिडन ऐप होती है उसकी जो भी notification वगैरह आएगी क्या वो भी हमको notification bar में दिखाई देगी? तो अगर दिखाई देगी तो हम उसको कैसे हाइड कर सकते हैं? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप हिडन ऐप जो होती हैं उनकी notifications को भी कैसे हाइड कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे करना है। इसको करने के लिए आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल के अंदर सेटिंग्स में आ जाना है। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है ऐप लॉक का, आप ऐप लॉक पे आ जाएंगे। तो जैसे ऐप लॉक खुल जाता है आपको यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन मिलती हैं। तो ऊपर एक हिडन ऐप्स का ऑप्शन है, तो यहाँ पे हिडन ऐप्स दिखाई दे रही हैं। उसके साइड में जो है एक गियर का आइकन बना हुआ है, उस पर टैप करेंगे। तो जैसे इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शंस आती हैं। तो यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है हिडन ऐप्स के नीचे, डोंट शो notifications. तो इसके सामने एक बटन बना हुआ है, इसको आप टैप कर देंगे। जैसे ही आप इसको टैप करेंगे तो ये ब्लू हो जाएगा और ये जो इसकी हिडन ऐप्स हैं जितनी भी, सभी की notifications शो होना बंद हो जाएंगी। उसके बाद आप बैक आ जाएंगे। तो दोस्तों अब आपको पता लग गया है आप हिडन ऐप्स की notifications को कैसे disable कर सकते हैं।